सो फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हम लोग इस चैप्टर के दूसरे इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में बात कर रहे हैं जो कि है REFRACTION। जैसे कि रिफ्लेक्शन में हम लोग देख चुके हैं कि लाइट रे किसी भी ऑप्टिकल प्लेन से टकराती है और वो रिफ्लेक्ट होके चली जाती है, लेकिन REFRACTION के फिनोमिना में लाइट रे के ऊपर कुछ इफेक्ट होते हैं और वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल कर जाती है। लेकिन इस ट्रैवलिंग की वजह से इस लाइट रे के ऊपर कुछ इफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं और वही इफेक्ट हम लोग REFRACTION के अंदर पढ़ते हैं, राइट। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि REFRACTION से हमें लेंसेज को समझने में काफ़ी मदद मिलेगी, इसलिए हमें REFRACTION को समझना ज़रूरी है, इसके रूल्स को समझना ज़रूरी है और इसके लॉस को समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो बात करते हैं REFRACTION की। देखिए फ्रेंड्स, जब भी कोई लाइट रे ट्रेवल करती है तो वो अलग-अलग मीडियम से ट्रेवल करती हुई गुजरती है, ठीक है। अलग-अलग मीडियम से मेरा मतलब है जैसे कि एयर हो गया, वाटर है, मेटल है या फिर कुछ और। अब इन मीडियम्स को एक दूसरे से अलग करने वाली बात क्या है, इनकी मॉलिक्यूलर सेटिंग यानी कि मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर। देखिए क्या है कि जब आप लोग एयर के मॉलिक्यूल्स को देखोगे तो वो एक दूसरे से काफ़ी दूर दूर होते हैं, कुछ इस तरीके से, जिनके बीच में इंट्रामॉलिक्यूलर फोर्स ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है। लेकिन जब आप लोग बात करते हो वाटर की, तो वाटर के मॉलिक्यूल्स थोड़ा पास-पास होते हैं क्योंकि वो लिक्विड होता है, और इतना पास होते हैं कि वाटर के अंदर विस्कोसिटी की एक करेक्टरिस्टिक्स पैदा हो जाती है, यानी कि वो बह सकते हैं, ठीक है। अब इन दोनों मीडियम्स के मॉलिक्यूल्स के स्ट्रक्चर में फ़र्क होने की वजह से इनमें लाइट का बिहेवियर अलग-अलग देखने को मिलता है, स्पेशली लाइट की स्पीड यानी कि लाइट की वेलोसिटी। अब ये बात हम लोग जानते हैं कि लाइट की वेलोसिटी ऑलमोस्ट सबसे ज़्यादा होती है इस पूरे यूनिवर्स के अंदर। अभी तक तो हम यही मानते हैं कि लाइट की जो वेलोसिटी है वो सबसे ज़्यादा है। तो जब भी कोई लाइट रे एयर से या वैक्यूम से ट्रेवल करती हुई आएगी और वो वाटर जैसे किसी मीडियम के अंदर चली जाएगी, तो उस समय इसकी वेलोसिटी में फ़र्क पड़ेगा, यानी कि इसकी वेलोसिटी कम हो जाएगी, ठीक है। देखिए जब भी आप बात करते हो एयर की या फिर वैक्यूम की, जहाँ पर जो आपके मॉलिक्यूल्स होते हैं एयर के अंदर दूर दूर होते हैं, यानी कि खुले खुले होते हैं, यानी कि किसी भी चीज़ को ट्रेवल करने के लिए, किसी भी ऑब्जेक्ट को या फिर लाइट को ट्रेवल करने के लिए ज़्यादा स्पेस मिलता है, खाली स्पेस, तो ऐसे मीडियम को आप लोग रेयरर कहते हो, ठीक है, रेयरर मीडियम। और ऐसा मीडियम वाटर जैसा जिसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो थोड़ा पास-पास होते हैं, उनके अंदर इंट्रामोलिकुलर फोर्स होता है, तो ऐसे मीडियम में स्पेस कम मिल पाता है किसी भी लाइट रे को या फिर ऑब्जेक्ट को ट्रेवल करने के लिए। जैसे अगर मैं ही ट्रेवल करना चाहूँ, यानी कि मैं ही तैरना चाहूँ पानी के अंदर, तो मेरी स्पीड अपने आप कम हो जाएगी, क्योंकि हवा में अगर मैं फोर्स लगाता हूँ तो ज़्यादा होगी, वाटर में लगाऊंगा तो कम होगी। सेम चीज़ लाइट के साथ भी होती है। जैसे ही लाइट इस मीडियम के अंदर, वाटर वाले मीडियम में जाएगी, उसकी वेलोसिटी कम हो जाएगी। और ऐसे मीडियम को आप लोग कहते हो डेंसर मीडियम, जहाँ पर डेंसिटी ज़्यादा हो, जहाँ पर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के ज़्यादा पास-पास। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि वाटर से ज़्यादा डेंस क्या होगा, तो आप बता सकते हो कि सॉलिड।
तो अब आपको पता चल गया कि रेरर क्या होता है और डेंसर क्या होता है, यानी कि रेरर जिसके अंदर मॉलिक्यूल्स दूर दूर हो और डेंसर जिसके अंदर मॉलिक्यूल्स पास पास हो, ज़्यादा डेंसिटी हो, ज़्यादा से ज़्यादा हो। अब आप मुझसे पूछेंगे कि जब रेरर से लाइट रे जाती है और डेंसर में चली जाती है तो उसके अंदर वेलोसिटी घटने का कारण क्या है? भाई ये चीज़ शायद हम लोग किताब में भी पढ़ चुके हैं कि वेलोसिटी घट जाती है रेरर से डेंसर में जाने पे, तो इसका क्या कारण है, इसका क्या रीज़न है? तो देखिए इसका रीज़न मैं बताता हूँ। देखिए लाइट रे जो है वो एक तरीके से हमें मालूम है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही है, ठीक है, और वेव जो है वो वेवलेंथ और फ्रिक्वेंसी के हिसाब से चलती है। तो इसका मतलब अगर मान लीजिए कि आपके पास दो मीडियम्स हैं जिसमें से पहला वाला एयर मान के चलते हैं जो कि रेरर कहलाएगा, और दूसरा वाला हम लोग लिक्विड वाटर मान के चलते हैं, ठीक है, मीडियम टू जो कि डेंसर है। अब एक लाइट रे चलती आ रही है तो ऑब्वियस सी बात है इसकी कुछ ना कुछ वेवलेंथ होगी और कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी होगी। आप लोग देख सकते हैं कि ये इतनी बड़ी वेवलेंथ है। अब होगा क्या कि जैसे ही ये लाइट रे आके इस इंटरफेस से टकराएगी, याद रखिए दोनों के दोनों मीडियम्स को अलग करने वाला ये जो लाइन होता है इसको आप लोग इंटरफेस कहते हो, क्योंकि इसके दो फेसेस होते हैं। एक फेज आपका जो आपको, अ, रेयरर मीडियम में खुलता है और एक वाला जो फेस होता है वो आपका डेंसर में खुलता है। तो जैसे ही ये लाइट रे इस इंटरफेस से टकराएगी तो इसके बाद का जो डेंसर मीडियम है इसके अंदर काफ़ी सारे मॉलिक्यूल्स हैं, तो उन मॉलिक्यूल्स के टकराने की वजह से, उन मॉलिक्यूल्स के इफेक्ट की वजह से इसकी वेवलेंथ कम हो जाएगी। आप लोग देख सकते हैं पहले ये वेवलेंथ ज़्यादा थी, अब देखिए वेवलेंथ कम है, और वेवलेंथ कम है तो उसकी वजह से इसकी स्पीड भी कम हो जाती है, ठीक है। याद रखिए कि वेलोसिटी ऑफ लाइट कब अफेक्ट होती है, जब उसकी वेवलेंथ घटती है या बढ़ती है। जब वेवलेंथ बढ़ती है तो लाइट की स्पीड बढ़ जाती है, जब वेवलेंथ घटती है तो लाइट की स्पीड घट जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब ये छोटी-छोटी वेवलेंथ के साथ आगे बढ़ेगा। अब एक चीज़ यहाँ पे आपको याद रखनी है कि फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगी कि भाई एक सेकंड के अंदर दो वेवलेंथ जा रही है, दो वेव निकल रही हैं, दो बार इसका चेंज हो रहा है क्रस्ट और ट्रॉफ, तो यहाँ पर भी एक वेव सेकंड के अंदर उतना ही चेंज होगा, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होगी, वेवलेंथ छोटी हो जाएगी। देखिए एक वेव ये होती है तो इसकी ये लेंथ है, यहाँ पर देखिए ये वाली जो वेव है इसकी लेंथ कितनी कम है पहले वाली के हिसाब से, वेव लेंथ, पहले वेव लेंथ ज़्यादा थी, अब वेव लेंथ कम है। अगर किसी को वेवलेंथ का मतलब नहीं पता हो ठीक से तो अब आपको पता चल गया होगा, राइट। तो वेवलेंथ कम हुई तो वेलोसिटी भी कम हो गई, वेलोसिटी कम होने के पीछे इन मॉलिक्यूल्स का हाथ है, ठीक है साहब। अब अगर मैं इसका उल्टा करने जाऊं तो, यानी कि अगर कोई लाइट रे मैं डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में भेजूं, अब आप देख सकते हैं कि डेंसर मीडियम से ये चली है तो इसकी वेवलेंथ कम है, कम है, कम है, और जैसे ही ये इंटरफेस से टकराएगी तो जब ये बाहर निकलेगी तो इसको स्पेस मिलेगा, खुला स्पेस मिलेगा, रेयरर मीडियम है तो इसकी वेवलेंथ बढ़ जाएगी, और वेवलेंथ बढ़ी मतलब वेलोसिटी बढ़ गई क्योंकि वहां पर मॉलिक्यूल्स कम है।
ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है कि जब रेरर से डेंसर में जाएगी तो वेवलेंथ कम होगी, स्पीड कम होगी, और जब डेंसर से रेरर में जाएगी तो स्पीड बढ़ेगी। सो, जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो उसकी वेलोसिटी में चेंज आता है और उसकी इस चेंज इन वेलोसिटी के फिनोमिना को ही आप लोग REFRACTION कहते हो, राइट। ये एक चीज़ आपको समझ में आ गई, यानी कि REFRACTION के फिनोमिना में लाइट की वेलोसिटी में चेंज आता है, ये होता है इसका पहला इफेक्ट जो हमें देखने को मिलता है, यानी कि चेंज इन वेलोसिटी। अब आप मुझसे पूछ सकते हैं कि हमें पता कैसे चलेगा कि वेलोसिटी किसमें कितनी कम है कितनी ज़्यादा है। आप लोग ये तो जानते हैं कि डेंसर में कम हो जाती है, रेयरर में बढ़ जाती है, तो ये मेज़र कैसे करेंगे, कोई फॉर्मूला है इसको लेके? तो देखिए उसका एक सिंपल सा टर्म होता है, वो होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। यानी कि हम लोग एक इंडेक्स देखेंगे जिससे कि हमें इजीली कैलकुलेट हो जाए कि कब कहाँ कितनी जो वेलोसिटी है वो बढ़ रही है और कितनी वेलोसिटी घट रही है। तो देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को निकालने का एक सिंपल सा तरीका है, refractive index is equals to में velocity of light in first medium divided by velocity of light in second medium. ठीक है, मतलब ये हुआ कि पहले मीडियम में मान लीजिए कि पहले मीडियम जो था वो एयर था, तो एयर से लाइट रे आई और दूसरे मीडियम यानी कि वाटर में चली गई और वाटर में उसकी वेलोसिटी है कुछ वो कम हो गई। ठीक है, एयर में सबसे ज़्यादा थी फिर वाटर में कम हो गई, तो इसका मतलब we one ज़्यादा है we to कम है, तो we one upon में we to उसका रेशियो निकाल लो तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो वाटर है इसने लाइट की वेलोसिटी कितनी कम की है। देखिए गौर से समझिए कि लाइट रे जब एयर से आती है और वाटर में जाती है तो वाटर ही कम करेगा उसकी लाइट रे, क्योंकि वाटर के ही मॉलिक्यूल्स पास पास होते हैं एयर के मुकाबले तो। ठीक है, तो इसका मतलब we one ज़्यादा है we to कम है। ठीक है, अब ऐसा भी हो सकता है कि वाटर से एयर में जाए या फिर वाटर से ग्लास में जाए। अब ग्लास जो होता है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है, भाई ग्लास के मॉलिक्यूल्स और भी ज़्यादा पास पास होते हैं ना, क्योंकि वो तो सॉलिड है। तो अगर वाटर से ग्लास में जाएगी तब वाटर के अंदर वेलोसिटी ज़्यादा होगी और ग्लास के अंदर कम होगी। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब रेरर से डेंसर के अंदर कोई लाइट रे जाती है तब जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो वन से बड़ा होगा। कैसे होगा भाई? रेरर है यानी कि जो आपकी लाइट रे गुजरी है वो आपकी एयर से गुजरी है, एयर में उसकी स्पीड ज़्यादा होती है यानी कि we one ज़्यादा है। वाटर में घुसी है या फिर ग्लास में घुसी है वहाँ पर उसकी वेलोसिटी कम हो गई यानी कि we to कम है, तो we one ज़्यादा we to कम, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू एक से तो बड़ी निकलेगी।
भाई अगर थ्री अपॉन में टू हो जाए तो वन पॉइंट फाइव एक से बड़ी निकली। वहीं इसका अगर आप लोग उल्टा कर दो, यानी कि अगर ये ग्लास से एयर में जा रही है या फिर वाटर से एयर में जा रही है, तो उस समय ये डेंसर से रेयरर में जा रही है। अब डेंसर में इसकी जो वी वन वेलोसिटी थी वो कम थी, और जैसे ही वो रेयरर में यानी कि एयर में जाएगी उसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, यानी कि वी टू ज़्यादा हो जाएगी। वी वन कम, वी टू ज़्यादा, वी वन अपॉन में वी टू, तो इस बार ये वन से कम ही आएगी। टू अपॉन में थ्री को जब आप लोग कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा, कम ही होगा, एक से कम ही होगा, ठीक है। यानी कि रेरर से डेंसर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक से बड़ा है और डेंसर से रेरर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक से छोटा है। तो ये देखने को मिलता है हमें पहला इफेक्ट जो कि लाइट रे पर पड़ता है REFRACTION की वजह से, जो कि है चेंज इन वेलोसिटी। दूसरे इफेक्ट की बात करते हैं। REFRACTION के दौरान ही दूसरा इफेक्ट जो आपकी लाइट रे पे पड़ता है वो ये है कि जैसे ही लाइट रे इंटरफेस से टकराती है तो वो यहाँ तो हम लोग देख सकते हैं कि ये 90 डिग्री में लाइट रे आई थी और 90 डिग्री में ही सीधे की सीधे निकल गई। सीधी आई पहले मीडियम से, दूसरे मीडियम में भी सीधी निकल गई। लेकिन अगर इस बार लाइट रे जो है वो आपकी 90 डिग्री के एंगल में ना आकर के वो किसी दूसरे एंगल में आए, तब क्या होगा? तब बहुत इंटरेस्टिंग केस है कि जैसे कोई लाइट रे आई जो कि मान लीजिए कि 90 डिग्री का एंगल नहीं बना रही है, यहाँ पर हम लोग इस तरीके से लाइट इंसिडेंट की है तो ये इंसिडेंट लाइट है, तो यहाँ से हम एक नॉर्मल खींच देते हैं जो कि 90 डिग्री के एंगल में होगा इस इंटरफेस के साथ, करेक्ट। तो ये इसके साथ एक एंगल बना रही है जिसको आप लोग कहोगे आई। आई मतलब इंसिडेंट एंगल, ये चीज़ हम लोग जान चुके हैं। तो इंसिडेंट एंगल बनाया इसने। अब इस लाइट रे को जाना तो इस पाथ में था, सीधे सीधे इसी के पाथ में, लेकिन होगा ये कि ये एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी, तब ये अपना पाथ चेंज कर लेगी। जी हाँ, जब ये एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर एंटर करेगी तब ये अपने इस पाथ पे ना जाके दूसरे पाथ पे जाएगी। तो अब सवाल ये उठता है कि कौन से पाथ पे जाएगी। तो देखिए इसको समझने के दो तरीके हैं। देखिए पहले तरीके में मान लीजिए कि आपका ये जो मीडियम पहला वाला है जहाँ से लाइट रे इंसिडेंट हो रही है, ये रेयरर है। रेयरर मतलब खुला खुला है, एयर है, ठीक है। और दूसरा मीडियम मान के चलिए वाटर मान के चलते हैं जो कि डेंसर है एयर के मुकाबले। तो क्या होगा कि रेयरर से डेंसर में जा रही है। अब डेंसर के अंदर हमें पता है बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं। मॉलिक्यूल्स होंगे तो उसके अंदर एटम भी होंगे, एटम होंगे तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन भी होंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन भी होंगे, प्रोटॉन भी होंगे, सब कुछ होगा। तो होगा ये कि जैसे ही ये डेंसर के अंदर जाएगी वैसे ही ये अपना पाथ इस नॉर्मल की तरफ कर देगी, यानी कि ये थोड़ा सा अंदर की तरफ बैंड हो जाएगी।
समझ रहे हैं आप लोग? रेरर से डेंसर में गई तो ये अंदर की तरफ बैंड हो जाएगी, ठीक है। और दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है कि जब कोई लाइट रे आपकी डेंसर मीडियम से आए, डेंसर मीडियम मान लीजिए वाटर है या ग्लास है, कुछ भी है, वहाँ से चलती हुई आ रही है, हम लोग एक और नॉर्मल रे जो है खींच देते हैं, नॉर्मल जो कि 90 डिग्री के एंगल में होगा, इंसिडेंट एंगल है ही आपके पास। तो इस बार इस लाइट रे को जाना तो इस पाथ में था, लेकिन ये डेंसर से रेरर में जा रही है, तो होगा ये कि ये बाहर की तरफ बैंड कर जाएगी कुछ इस तरीके से। समझ रहे हैं? दो रूल्स हैं, एक रेरर से डेंसर, एक डेंसर से रेरर, ठीक है। पहले वाले में वापस आते हैं, ये वाला जो एंगल है जिससे लाइट रे अंदर की तरफ बैंड हुई है, इस वाले एंगल को आप लोग रिफ्रैक्टेड एंगल कहोगे। सेम चीज़ इस दूसरे वाले केस में होगी कि जहाँ पर ये जो लाइट रे है जो आपकी निकली है, इसका जो ये वाला एंगल होगा, ये होगा आपका रिफ्रैक्टेड एंगल, ठीक है। इस पहले वाले केस में जो आप देख रहे हो कि लाइट को पाथ में जाना था, इस पाथ में जाना था, लेकिन ये अंदर की तरफ बैंड कर गई, तो ये जो आपको छोटा सा एंगल नजर आ रहा है ना, इस एंगल को आप लोग कहोगे द एंगल ऑफ डेविएशन। भाई लाइट जो है वो अपने पाथ से डेविएट करके अंदर वाले पाथ पे चली गई। तो ये दो रूल्स आपको याद रखने हैं रूल्स ऑफ रिफ्रैक्शन में। पहला ये कि when a light rays goes from rarer to denser then light bends inside, ठीक है। और when light rays goes to, uh, denser to rarer, तब क्या होगा? तब आपकी लाइट रे बाहर की तरफ, मतलब आउटसाइड बैंड कर जाएगी, मतलब आउटसाइड डेविएट कर जाएगी। तो ये होती है दो रूल्स। अब आप मुझसे एक सवाल और पूछ सकते हो कि ये बैंड करती क्यों है? तो देखिए, वैसे तो ये इस चीज़ का पार्ट नहीं है, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। होता ये है कि जब भी कोई लाइट रे रेरर से डेंसर में जाती है तो इसके अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, इनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स है, सब कुछ है, चार्ज जो भी पार्टिकल होते हैं। अब होता ये है कि ये जो आपकी लाइट है, है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही, इसके अंदर कुछ एनर्जी होती है, ठीक है। इस एनर्जी में और ये जो आपके मॉलिक्यूल्स के अंदर वाले जो पार्टिकल होते हैं, एलिमेंट्री पार्टिकल होते हैं, इलेक्ट्रॉन जैसे, इस एनर्जी के अंदर, इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर होता है एक, अ, अट्रैक्शन। मेनली डेंसर के अंदर ये देखने को मिलता है, और उस अट्रैक्शन की वजह से जो लाइट होती है वो बेंड करती है, इस तरफ बेंड कर जाती है। हालाँकि इसकी अपनी एक स्टडी है, इसको आप लोग परमानेंट रीज़न नहीं मान सकते हो, ये मैंने आपको या आपकी नॉलेज के लिए बताया है सिंपल सी, इसको अभी आप अप्लाई मत कीजिए, ठीक है। और यही सेम चीज़ आपको जब देखने को मिलती है जब कोई लाइट रे आपकी डेंसर से रेयरर में जाती है, तो वहाँ तो मॉलिक्यूल्स कम होते हैं, तो लाइट जो है वो ईजिली डेविएट कर जाती है आउटसाइड, बाहर की तरफ।
तो ये जो लाइट का डेविएशन है, ये आपको दूसरा इफेक्ट देखने को मिलता है REFRACTION के अंदर। अब देखिए, इसी को लेके एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट भी है जिससे हमें REFRACTION का एक बहुत इंपॉर्टेंट लॉ समझ में आता है। वो ये है कि अगर हम लोग मान लें कि हमारे पास दो मीडियम्स है, पहला मीडियम जो है वो आपका रेरर है, दूसरा डेंसर है। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जगह जगह नॉर्मल खींच देते हैं, तीन या चार नॉर्मल, कुछ इस तरीके से। अब हम लोग क्या करेंगे कि इन मीडियम्स को चेंज नहीं करेंगे, इनके अंदर आने वाली इंसिडेंट लाइट रे के एंगल को चेंज करेंगे। ज़रा गौर से समझिए कि एक लाइट रे पहले बार में आई और यहाँ आकर के टकराई तो इसने आई एंगल बनाया, इंसिडेंट एंगल, और ये चूंकि डेंसर में गई है तो ये अंदर की तरफ डेविएट हो जाती है, तो एंगल आर बनता है, ये रिफ्रैक्टेड एंगल। दूसरे वाले में हमने क्या किया कि लाइट रे का जो इंसिडेंट लाइट रे का जो एंगल था उसको थोड़ा बढ़ाया, यानी कि ये कुछ इस तरीके से आई और ये आर जो है थोड़ा सा बढ़ जाएगा इस बार, ये कुछ इस तरीके से डेविएट कर गई। तीसरी बार में हमने और बढ़ाया एंगल को, आई को, तो इस तरीके से टकराई, इस बार आर भी थोड़ा सा और बढ़ जाएगा तो ये कुछ इस तरीके से निकल जाएगा। और फिर हमने क्या किया लास्ट में कि बहुत ज़्यादा ही बेंड कर दिया आई को, कुछ इस तरीके से बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया एंगल, तो हमने देखा कि उस हिसाब से आर भी है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया, कुछ इस तरीके से बैंड होके निकल गया। तो इन चारों केसेस में हमने एक चीज़ देखी कि हम लोगों ने रेशियो निकाले इनके इंसिडेंट एंगल और रिफ्रैक्टेड एंगल के, यानी कि साइन आई अपॉन में sine R is equal to में, यहाँ पर भी साइन आई अपॉन में साइन आर, यहाँ पर भी साइन आई अपॉन में साइन आर, यहाँ पर भी साइन आई अपॉन में साइन आर. तो हमने एक चीज़ नोट की कि जैसे जैसे आई का एंगल बढ़ रहा था वैसे वैसे आर का भी बढ़ रहा था। याद रखिए हमने मीडियम चेंज नहीं किए, मीडियम वही के वही हैं, और बार बार हम लोग जब इसकी वैल्यू कैलकुलेट करके निकाल रहे थे तो वो सेम ही निकल रही थी। जैसे पहले वाले की वैल्यू निकली साइन आई अपॉन में साइन आर इक्वल्स टू में वन, तो दूसरे वाले की भी वन ही निकली, तीसरे वाले की भी वन निकली, चौथे वाले की भी वन निकली। तो आई और आर साथ में चेंज हो रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमें समझ में आई कि हम लोग कितना भी आई को यानी कि इंसिडेंट एंगल को चेंज कर लें, रिफ्रैक्टेड एंगल उसके हिसाब से चेंज होगा, दोनों का रेशियो हमेशा एक कांस्टेंट ही निकल के आएगा। ये देखिए एक कांस्टेंट निकला है, सभी के सभी एक ही निकला है, यानी कि एक कांस्टेंट वैल्यू निकल के आई है। तो इसका मतलब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल बन जाता है कि साइन आई अपॉन में sine R is equals to में कांस्टेंट वैल्यू, ठीक है। तो आप लोग लिख सकते हो कि अगर हम लोग दो मीडियम्स का एक पेयर लेते हैं जिसको हम लोग चेंज नहीं करते हैं और कंटिन्यूटली इस इंसिडेंट रे के इंसिडेंट एंगल आई को चेंज करते जाते हैं तो रिफ्रैक्टेड एंगल भी उसी के साथ साथ लगातार चेंज होता जाएगा और दोनों के रेशियो से जो वैल्यू हमें मिलेगी वो कांस्टेंट निकलेगी, ठीक है। तो आप लोग लिख सकते हो साइन आई अपॉन में sine R is equals to में कांस्टेंट, और इस कांस्टेंट को हम लोगों ने नाम दिया म्यू।
और इस म्यू को ही आप लोग कहते हो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। समझ गए आप लोग? अब देखिए, आप कहेंगे कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो दोनों लाइट की वेलोसिटी में जो डिफरेंस होता है उसको निकाल के निकाला था हम लोगों ने, तो देखिए ये दोनों बराबर ही हैं, तो आप लोग लिख सकते हो साइन आई अपॉन में sine R is equals to में म्यू इज इक्वल्स टू में वी वन अपॉन में वी टू. इस चीज़ का भी आगे चल के एक प्रूफ है, मैथमेटिकल प्रूफ है, वो भी बताया जाएगा धीरे धीरे करके, वो भी समझाया जाएगा। तो ये जो आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमिना है, बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है, ठीक है। और इस म्यू को आप लोग म्यू टू वन भी लिख सकते हो, यानी कि जो आपका दूसरा वाला मीडियम है वही तो चेंज कर रहा है, ठीक है, उसी के तो रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है लाइट रे, तो म्यू टू वन भी लिखा जा सकता है। सो फ्रेंड्स, ये हो जाता है आपका रिफ्रैक्शन फिनोमिना का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। आई होप आपको समझ में आया होगा कि रिफ्रैक्शन का फिनोमिना क्या होता है और लाइट का मतलब लाइट के ऊपर किस किस तरीके के इफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं। पहला इफेक्ट, उसकी वेलोसिटी बदल जाती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने के से, और दूसरा इफेक्ट, जब वो 90 डिग्री के एंगल में ना आके किसी और मतलब एंगल के अंदर आए, तब वो अपना पाथ भी चेंज करती है। क्यों चेंज करती है? मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की वजह से, क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स अलग-अलग तरीके से होते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। क्या-क्या पढ़ा आपने, इफेक्ट पढ़ लिए, उसके अलावा आपने रूल्स देख लिए, उसके अलावा एक लॉ भी देख लिया कि इसका जो लॉ क्या होता है रिफ्रैक्शन का, और आपने ये भी जान लिया कि कैसे आप रेयरर और डेंसर के अंदर फ़र्क देखते हो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी आपको समझ में आया होगा। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेश्चन बचता है, कोई सवाल आता है, कोई क्वेरी आती है, या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन के ज़रिए बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.